अब जैसे साइंस की भासा में देखें तो मैटर क्या होता है तो पहले हम example लेते हैं कि अपने आ सपास आपने different types जो things हैं इसको देखा होगा इसके अलावा जब हम आकास की तरफ देखते हैं तो हमें आकास में रात के अंदर तारे भी दिखाई देते हैं चंद्रमा भी दिखाई देता है दिन में सुर्य दिखाए देता है फिर जो हम सांस लेते हैं इसमें हवा ये हमारे लिए आवस्चक है इसके अलावा हम देखते हैं कि जो पानी है ये भी क्या कहलाएगा matter तो हम ये कह सकते हैं कि जो अपने अर्थ है मिट्टी है या फिर air हवा है या water जो की पानी है इसके अलावा जो different things जो कि अपने sky में दिखाई देते हैं ये भी क्या है matter है तो हम ये कह सकते हैं सबी जो है किसी ने किसी material से बना हुआ है अब आते हैं हम कि जो अपने material है तो क्या इनमें पहचान क्या होगी कि कैसे हम कहेंगे कि ये matter ही है तो आपने देखा और किसी भी object को जब हम कहीं रखते हैं तो क्या करता है स्थान घेरता है matter occupies space इसके अलावा कि इसमें mass होता है यानि वजन होता है अर्थात हम ये कह सकते हैं कि इसमें volume भी होता है तो ये इसके definition बन जाएगे अब हम चलते हैं कि जैसे अपने हम देखते हैं पुराने time के जो दार्सनिक थे उन्होंने क्या कहा matter क्या होता है और इसको कितने भागों में बाटा जा सकता है जैसे हम देखते हैं ये अर्ट अर्थ फायर अंड अंड इसकाई ये फायर थिंग्स हैं जो की matter के अंदर पुराने philosopher के अनसार इनको classify किया गया है लेकिन जो हमारा modern scientist है इन्होंने matter को क्या किया मुख्य रूप से दो आधार पर divide किया है वो है physical और chemical base तो हम देखते हैं पहले कि जैसे यहाँ पर five things है ये five things आपको लगभग सभी चीजों में मिलते हैं देखने के लिए जहां तक कि हम देखते हैं हमारा जो सरीर बना हुआ है ये भी इन पाँच तत्वों से मिल करके बना हुआ है तो इनको पाँच तत्व यनि फाइव और तत्व लिखा गया है ये हैं छिती जल पावक गगन समीरा अब देखे जो अपना modern scientist है इन्होंने क्या क्या फीजिकल और chemical nature पर इन दो बेस पर इसको डिवाइड किया है तो अब हम चलते हैं modern scientist के according जो पहला पाट अपना फीजिकल नेचर तो फीजिकल नेचर में आप देखते हैं कि कोई भी elements जो है या फिर उसका component है या compound है या mixture है तो सब को मिला करके हम matter बनाते हैं तो matter जो है इसका क्या होगा आप देखेंगे solid, liquid या फिर gases form में पाए जाते हैं ये इसका small जिसके बारे हम कलपना भी नहीं कर सकते हैं अब आता है कि जैसे आप इनके matter के particles को देखेंगे जैसे नमक है बहुत छोटा दिखाए देता है लेकिन उसको भी हम यदि पीशते हैं तो और महीन हो जाएगा इसका अर्थ क्या है कि इन में जितने भी small कर सकते हैं बहुत small होते हैं और उनको आपको microscope से देखना पड़ता है जब हम microscope से देखते हैं जो matter के particles हैं उन particles में आपको दिखाए देगा बीच बीच में खाली जगा होता है तो हम यह कह सकते हैं जितने भी particles है इनके बीच में space पाया जाता है अब आता है कि जैसे हम देखते हैं यदि space है तो आप और भी गौर करेंगे तो जितने particles होते हैं यह continue move करते रहते हैं अब देखें जैसे continue move करता है इसका अर्थ क्या है कि इसमें kinetic energy पाया जाता है आप यदि किसी भी liquid को जैसे हम दूद को गरम करते हैं यह पानी को गरम करते हैं तो गरम करने पर आपने देखा होगा कि इसमें उबाल आता है उबाल आया इसका अनलग क्या होगा moving है तो जितने भी इसके अंदर particles हैं यह move करना प्रारंब कर रहा है और जितना आप इसको गरम करते हैं उसमें kinetic energy क्या होगा बहुत तेज बढ़ जाता है तो इसके कारण से moving fast हो जाएगे यहां तक आपने यह समझ लिया है तो इसको मैं रब करता हूँ बाकी सारी चीज़े notes में आपको मिल जाएगे अब देखिए कि जैसे हम देखते हैं पानी पानी में नमक को या चीनी को गोलते है क्या असानी से गोल जाता है तो हम कहेंगे नहीं उसको गोलने के लिए हमें मैनत करना पड़ता है लेकिन यदि हम पानी में दूद को मिलाते हैं तो बहुत ही आसानी से मिल जाता है इसके अलावा आप देखते हैं कि जो पानी है तो पानी में रहने वाले जो एनिमल्स हैं जैसे फिस या प्लांट्स होते हैं इनको ऑक्सिजन प्राप्त होता है ये कहां से है एक्टमास्फियर से जो ऑक्सिजन आता है वो पानी में मिक्स हो जाता है तो इंटर मिक्सिंग इसके अंदर क्या पाया जाता है इंटर मिक्सिंग इसको हम कहते हैं diffusion diffusion जो है इसका आर्थ है कि liquid का gas में mix हो जाना या फिर gas का gas में mix हो जाना अपने आप ये mix हो जाता है तो इसको हम कहते हैं diffusion ये कहलाएगा intermixing और इस process को आपको याद रखना है diffusion कहते हैं इसके बाद में हम देखते हैं कि जितने भी matter है उनके particles के बीच में force of attraction पाया जाता है इसका आर्थ यह है कि जो हमने देखा matter के particles यदि उसको आप गौर से देखते हैं तो हम जैसे एक्जामपल लेते हैं solid solid में कोई भी चीज यदि आपके पास है तो उसको आप देखिए तोड़ने की कोशिस कीजिए जल्दी नहीं तूटता है लेकिन liquid है यदि हम इसमें ऐसे हाथ चलाते है तो कट जाता है वो अलग हो जाता है और जो गैस होते हैं इन में भी क्या है force attraction देखेंगे तो बहुत कम होता है जैसे मान लिजए गर के अंदर हम देखते हैं बहुत सारी चीज खाने में बनते है और उनको जब बनाया जाता है तो उसके खुस्बू जो है हमारे नाक तक आ जाती है चाहिए हम किसी कमरे में बैठे हुए हूँ इसी प्रकार यदि आप अगरवत्ती जलाते हैं तो मान लिजए कि आपने घर के किसी एक कमरे में अगरवत्ती को जलाया तो उसके खुस्बू जो है आपको प्रतिक कमरे में पहुँच जाती है इसका अर्थ क्या हुआ कि इसके अंदर क्या है फोर्स आफ अट्रेक्शन जो है बहुत ही कम होता है यह अपने चार पांच पॉइंट है जो कि क्या कहलाएगा फिजिकल नेचर आफ मेटर ओके थैंक्यू इससे आगे हम नेक्स्ट वीडियो में पड़ेगे